नमस्कार आप देख रहे हैं वाइरल इंडिया, मैं हूँ आपके साथ नेहा परिहार ये सच है कि शादी में मिले गिफ्ट का मजा कुछ अलगी होता है और इस वीडियो में भी कुछ ऐसा ही आप देखेंगे शोशल मीडिया पर ये वीडियो वाइरल हो रहा है ये वीडियो एक शादी समारों का है जहां एक दूले को गिफ्ट में कोई समान नहीं दिया जा रहा बलकि AK-47 राइफिल गिफ्ट की जा रही है दरसल ये वीडियो कराची में रहने वाले आदिलनाम मकिक वेक्ति ने शेयर किया है वीडियो में साम दिख रहा है कि दूला दूलन बैठे हुए हैं और इस दौरान एक महिला उपर स्टेज पर आती है और AK-47 राइफिल गिफ्ट करती है इस गिफ्ट को देखकर पहले तो दूला भी चौक जाता है लेकिन फिर वो भी इस गिफ्ट को लेता है और मुस्कुराने लगता है महिला स्टेज पर बैठे नौनिवाहित जोड़े को बधाई देती है और उनके साथ फोटो भी खिचवाती है हाला कि वीडियो कहां का है न्यूजबर्ट इंडिया इसकी पुष्टी नहीं करता है वीडियो में महमानों की अवाज से ये भी पता चल रहा है कि उन सब के लिए ये गौरों की बात है इसलिए वो रहान नाम के दूले को बार बार बंदू कैमरे के सामने दिखाने को कह रहे है इस वीडियो को यूजर पाकिस्तानी का बता रहे है और हैरानी भी जता रहे है मुहमत ताहिर नाम के एक यूजर लिखते हैं कि पाकिस्तान अब खात्मे की ओर है जब पूरी दुनिया आगे बढ़ रही है तो पाकिस्तान के लोग पीछे जा रहे है अब वो पहले मधेकाली नियुक तक पहुच चुके हैं, कुछ सालों में स्टोनेश तक भी पहुच जाएंगे दरसल पिछले साल जनवरी में पियम इमरान खान ने अरब के प्रिंस फाहद बिन सुल्तान बिन अब्दुल अजीज को गोल्डन प्लेट राइफल और बुलेट तौफे में दी थी हाला कि ये साफ नहीं हुआ था कि उसे केवल एक प्रदर्शनी की तौर पर बनाया गया है या वो काम भी करती है चलिए अब बढ़ते हैं अगले वीडियो की ओर एक समय था जब दादी अमा हमें कहानिया सुनाया करती थी लेकिन आज ऐसी कहानिया हम वीडियो के जर्ये खुद अपनी आखों से देखते हैं इस वीडियो को देखिए कैसे हाथी डॉगी के साथ खेल रहा है इस वीडियो को इंडियन फॉरिस्ट सर्विस ओफिसर सुशान्त नंदा ने वाइरल किया वीडियो देखने में बेहत सुन्दर है साथ में आश्चर जनक भी है देखिए और कुछ देर तक इस वीडियो का आनद लीजिए कहते हैं शेर तो शेर होता है क्योंकि जब असली शेर सामने आता है तो इंसान की दिल की धड़कने थम जाती है गाजियाबाद में भी कुछ यही हुआ राजनगर के कविनगर रियाईशी इलाके में जब CCTV में एक तेंदवे की घूमने की तस्वीर कैद हुई तो पूरे इलाके में हडकम मज गया हाला कि इसकी सूशना वनविभाग को दे दी गई लेकिन तेंदवे को वनविभाग कब तक पकड़ पाएगा ये तो नहीं पता लेकिन आसपास के लोग इसे लेकर पूरी देहशत में जी रहे हैं देखिए तस्वीरे देखिए आज बस इतना ही नवसकार आज बस देखिए